Hello dear student, good morning. अभी आप जो देखेंगे ये आप कुछ इस तरीके का एक कंपोनेंट है जिसे हम बनाना है और यहाँ से आप देखेंगे कि टेपर है, उसमें हम ये काउंटर सिंक होल बनाना है। तो वो हम कैसे बनाएंगे आज आप वो सीखेंगे कि हम कैसे काउंटर सिंक होल को बना सकते हैं। ठीक है, ये जो है हमारा क्लास है वो एक्सरसाइज नंबर 10 है सॉलिड वर्क के लिए। ठीक है ना, चलिए हम स्टार्ट करते हैं बिना देर किए हुए। आप ये देखेंगे कि यहाँ पे काउंटर सिंक है। ठीक है ना, हम कैसे कर सकते हैं और किस तरीके से हम बनाते हैं आप उसको भी फोकस कीजिए। ठीक है, तो वो ज़्यादा बढ़िया होगा अगर आप ऐसा करते हैं तो, क्योंकि बनाने के बहुत सारे तरीके हैं। हम क्विक किस तरीके से बना सकते हैं, हमें वो तरीके आजमाने हैं कि हम जल्दी से जल्दी कैसे बना सकते हैं। ठीक है, कंट्रोल एन कीजिए, इंटर दबाइए, पार्ट पे ओके हो जाएगा। आप प्लेन सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से स्केच का ऑप्शन है उसको सिलेक्ट कीजिए। सबसे पहले हमें किसी भी ड्राइंग को बनाने के लिए हमारा जो बेस ज्योमेट्री है उसे तैयार करना बहुत ज़रूरी होता है, तब जाकर एक हमारा जो ड्राइंग है वो सही से बन पाता है। ठीक है, तो इसीलिए हम चलते हैं बेस ज्योमेट्री के साथ। तो हमारा जो बेस है वो फ्रंट प्लेन से होगा, क्योंकि हमने फ्रंट प्लेन सेलेक्ट कर रखा है। तो हमें कुछ ऐसा एक ज्योमेट्री तैयार करना है। आप देखेंगे कि हम किस तरीके से बनाते हैं। हम पहले एक लाइन लिए हैं, यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, फिर यहाँ से यहाँ, और फिर इस तरीके का एक ज्योमेट्री हमने तैयार किया है, एक बेस ज्योमेट्री है ये। अब हम इसमें डायमेंशनिंग करेंगे। इसकी जो डायमेंशन क्या होगी, और अगर आपका यूनिट ठीक नहीं है तो आप यहाँ से यूनिट को ठीक कर लीजिए। कीजिए री स्केच करने के लिए यहाँ से एग्जिट हो जाएगी जब आप डायमेंशन सेट करेंगे। तो यहाँ से स्केच पे दबा के जब स्केच सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे एडिट स्केच का ऑप्शन आएगा, आप एडिट कर सकेंगे। डायमेंशन पे चलेंगे, इसकी जो डायमेंशन होगी वो यहाँ पे मेंशन है, यहाँ पे आप देखेंगे 40 है, 40 हम इंटर करते हैं। आफ्टर this यहाँ का जो डायमेंशन है यहाँ से यहाँ तक का आप देखेंगे 75 है। ये जो डायमेंशन है वो हमारा क्या है, 75 है। एंड ये एक एंगल पे है, आप देख रहे हैं 19 डिग्री के एंगल पे यहाँ पे लाई कर रही है। तो इसको सेलेक्ट करके और जिस जहाँ पे एंगल बनाना है हमें बस ड्रैग करना है। यहाँ पे आप 19 का एंगल मैंने दे दिया, ठीक है। अब जो हमारा नीचे का बेस है उसका डायमेंशन कितनी है, तो आप यहाँ पर आप देखेंगे 134 है। यहाँ से हम चलते हैं 134। अब देखेंगे कि ये ज्योमेट्री है हमारा वो कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पे फुल्ली डिफाइंड हो चुके हैं। यहाँ पे देखेंगे आप फुल्ली डिफाइंड, ठीक है। ये जो हमारा फुल्ली डिफाइंड हो चुका है, it means अब हम ज्योमेट्री को अच्छे से बना पाए हैं। हम चलते हैं एक्सट्रूड पे। एक्सट्रूड हम मिड प्लेन पे सेलेक्ट करेंगे और एक्सट्रूड हमें कितनी करनी है, यहाँ से आप देखेंगे तो ये हमारा टॉप है, तो टॉप से हमारा कैसे दिख रहा है, ऐसे दिख रहा है। तो ये जो हमारा क्या है 40, तो यहाँ से हम कितने एक्सट्रूड करनी है हमको 40, और ओके कर देंगे। अब आप देखेंगे टॉप पे और यहाँ फ्रंट पे, तो यहाँ पे एक रेडियस लग रहा है और यहाँ भी एक रेडियस है, ठीक है। और क्योंकि ये ज़्यादा रेडियस है, अब देख रहे हैं कि यहाँ का एक लाइनिंग लाइनिंग दिख रहा होगा। तो हम क्या करते हैं, यहाँ पे रेडियस लगाते हैं, इसको कहते हैं, हम क्या करते हैं, फिलेट लगाना। तो यहाँ पे कितना का फिलेट है, 20 का। तो हम 20 का फिलेट यहाँ पे हम लगा लेते हैं, 20 रेडियस का ये लग गया। इसके बाद यहाँ पे जो है फिलेट, इसकी फिलेट कितनी है, 4 का। तो 4 रेडियस का फिलेट हम यहाँ पे लगा देंगे। ऑलमोस्ट हमारा ज्योमेट्री पूरी हो रखी है। अब इसके बाद यहाँ पे आप देखेंगे ये सेक्शन भी है इसका, ठीक है। हमने सेक्शन भी बनाया है ताकि आपको इनर जो पार्ट है वो आपको अच्छे से दिखे कि हमें होल कैसे बनाना है। यहाँ पे आप देखेंगे दोनों तरफ काउंटर सिंक होल है, ठीक है। तो हमको कैसे करना है वो आप देखेंगे। तो एक जो हमारा काउंटर सिंक है वो 30 है और एक थ्रू ऑल है। तो थ्रू ऑल जो है उसकी जो डायमीटर यहाँ पे दिया हुआ है 12 और जो काउंटर सिंक है उसका 20। तो हम बनाएंगे। और यहाँ पे एक टेपर है और यहाँ भी कटआउट है, तो हम एक ही से बना सकते हैं, एक ज्योमेट्री से, और दो दो ज्योमेट्री लोग बना के करते हैं, लेकिन हम यहाँ से करते हैं एक प्रोफेशनल तरीके से। पहले इस प्लेन को सिलेक्ट किए हैं, फिर इंटर। हमको क्या करना है, यहाँ पे होल बनाना है। यहाँ पे चलते हैं, एक और दो सर्कल ले लेते हैं, डायमेंशन डिफाइन करते हैं। इसकी डायमेंशन क्या होती है, 12 जो छोटी वाली है, और इसकी क्या है, 20। ये 20 का हो गया। अब आप एक चीज़ देखेंगे, इसको हम क्या करते हैं, इसको और इसके सेंटर के साथ कंसेंट्रिक करते हैं, ठीक है, क्योंकि ये सेंटर के साथ कंसेंट्रिक है।
सॉरी सेंटर के साथ अलाइन करते हैं हॉरिजॉन्टल, ठीक है ना। इसको हम हॉरिजॉन्टल अलाइन करते हैं, हॉरिजॉन्टल अलाइन कर दिए। अब इसकी डायमेंशन हमें लगानी है, तो डायमेंशन यहाँ से और इस एज का कितना है 20। अब यहाँ पे देखेंगे ये 20 है। अब हमको एक नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे एक ऐसा सेमी सर्कल बनाना है। अब वो हम कैसे कर सकते हैं, या तो हम दो सर्कल बना ले यहाँ से यहाँ, या फिर यहाँ से जाके हम कॉपी कर लेते हैं, ठीक है। बेस पॉइंट से बेस पॉइंट ये रहा, यहाँ पे हमने कर दिया, ठीक है। हम चलते हैं कंस्ट्रक्शन लाइन, कंस्ट्रक्शन लाइन से लेके इस दोनों को भी हम हॉरिजॉन्टली डिफाइन कर लेते हैं। अब यहाँ का जो डिस्टेंस है वो आप यहाँ देखेंगे तो 85 है, 85 हो गया, ठीक है। अब ये फुल्ली डिफाइंड हो चुके हैं, ठीक है। अब देखेंगे तो ये जो सर्कल है वो इस फेस पे नहीं है, इस फेस के ऊपर है, तो ये ठीक है क्योंकि हमारा ये वर्टिकल होल बनाना है। अगर हमें टेपर होल रहता यहाँ पे तो हमें अलग से इस फेस पे बनाना होता, ठीक है। तो हम यहीं से कर लेंगे। अब हम चलते हैं अपने फीचर में, यहाँ से एक्सट्रूड कट करते हैं। एक्सट्रूड कट अगर हम करते हैं तो थ्रू ऑल एक्सट्रूड कट होगी, तो हमें दोनों एक्सट्रूड कट हो जाएगा। इसीलिए हमको सबसे पहले थ्रू ऑल किसे करना है तो मीड को, तो हम मीड वाले को सेलेक्ट करेंगे, वो यहाँ से होता है सिलेक्शन से, यहाँ से हम करेंगे मीड सिलेक्शन, तो यहाँ से मीड सिलेक्शन। तो इसे हम करना है क्या, थ्रू ऑल होल करना है। यहाँ से हम चलते हैं और यहाँ पे करते हैं थ्रू ऑल, ठीक है। देखेंगे आप एक होल हो गया है। अभी हमको इससे काउंटर सिंक बनाना है, तो इस पर काउंटर सिंक बनाने के लिए हमें फिर से सर्कल बनाने की ज़रूरत नहीं है। हम क्या करते हैं, ये जो कटआउट हम किए हैं उसके स्केच को प्रेस करते हैं एक बार। उसके स्केच को प्रेस करने के लिए यहाँ पे एक एरो का साइन होगा, इसको जैसे यहाँ पे प्रेस करेंगे तो इसकी खुल जाएगी। इसको प्रेस करके फिर आप जो है कटआउट कीजिएगा एक्सट्रूड कट, फिर आपको ये एक्सट्रूड कट कमांड पे ले जाएगा। फिर आप चलेंगे सिलेक्शन, सिलेक्शन में जो सेलेक्ट है उसको क्लियर करके और आउटर बॉडी को सेलेक्ट कीजिए। इस टाइम आउटर को सेलेक्ट कर लिए हैं, जो हमें बड़े वाला सर्कल है उसको, और हमें कितनी करनी है 30, तो 30 करते हैं और ओके। देखेंगे कि आप यहाँ पे काउंटर सिंक होल मेरा बन चुका है और नीचे से ऐसा है। आइसोमेट्रिक व्यू देखते हैं, देखिए सेम आइसोमेट्रिक व्यू बन गया है जैसा कि हमें ड्राइंग में है, ठीक है। आइसोमेट्रिक ये रहा। अगर आप इसके सेक्शन देखना चाहते हैं मिड प्लेन पे, अब चलिए यहाँ से प्लेन सेलेक्ट कीजिए, ठीक है, और यहाँ से आप सेक्शन आप जैसे ही करेंगे ओके कीजिए, और यहाँ पे आप देखेंगे कि ये काउंटर सिंक होल हो रखा है, ठीक है।
यहाँ पर फिर सेलेक्ट कीजिएगा तो ये सेक्शन हट जाएगा। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, शेयर भी कर दीजिए, कोई भी आपके जो दोस्त होंगे वो सीखना चाहते हैं तो, ठीक है। सॉलिड वर्क बहुत बेहतरीन तरीके से हम आपको सॉलिड वर्क की ट्रेनिंग देंगे। आप हमसे कांटेक्ट कीजिए, कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है। Thank you for watching.